अच्छा दोस्तों एक बात बदाईए कि आप उन लोगों में से हैं जुने वीडियो से ज़ादा बिनोध और क्रियेटिव बंदों के कॉमेंट्स देखने मज़ा आता है अगर आता है तो आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है येस आज की इस वीडियो में हम देखने वाले ह तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले वो लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दवा कि वो बगल वाले घंटे को भी हिला देना ताकि वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे नमबर वन दोस्तों नमबर वन पर है बिली एलिस चैनल का सॉंग बैड गाई जिसके कॉ पादा लाइक्स दोकर किसी वीडियो को मिल जाएं वो तो कमाल ही कर दे खैर इस कॉमेंट में पता है क्या लिखा था इस कॉमेंट में लिखा था I am the bald guy अरे अंकल वो तो आप होई और आपने इतना पैसा खर्चा करके वीडियो भी बना दिया अब भाई कॉमेंट करने की क आप बोले ही रोस्टिंग कर दी थी और इतना ही नहीं कैरी ने यूट्यूब को भी इस बार लपेटे में ले लिया वैजे बढ़िया तरीका है सेल्फ पॉब्लिसिटी करने का क्या कहते हैं आप इस बारे में नमबर फोर यूट्यूब ने शॉट्स का फीचर जब एट किया तब यह नहीं सोचा होगा कि लोग शॉट्स पे ही अपना चैनल बना लेंगे और उपर से ऐसी हरकते करेंगे यह तो यूट्यूब ने सपने में भी नहीं सोचा होगा पॉपलर यूट्यूबर मिस्टर बीस्ट ने एक आदमी को होस्टेज बना लिया एंड सिर्फ ड्रीम नाम के यूट्यूब को कॉमेंट करने के लिए बोला है और ड्रीम ने कॉमेंट किया भी जिसे 1.4 मिलियन लाइक्स मिल गए वाँ भाँ गजब है बट्स्टर नाम के एक यूट्यूबर ने सिर्फ कॉमेंट पे वीडियो बना डाला जिसमें वो पॉपलर यूट्यूबर मिस्टर बीस्ट को याद कर रहा है वैसे अकर हमारे इंडिया की बात की जाए तो हमारे यहां भी तो नले लोग ऐसी वीडियो बनाते हैं क्यों? और जो वीडियो वो बनाते हैं वो देखने के बाद उनको ही अपसोस होता होगा खैर इस वीडियो पे बाद में मिस्टर बीस्ट ने कॉमेंट किया जिसे पूरे 1.2 मिलियन लाइक्स मिलें नमबर 6 लूज यू तो लव मी सेलेना गोमेज का एक ओफिशल वीडियो है जिसके पिंड कॉमेंट को 1.2 मिलियन लोगों ने काफी पसंद किया और एक बात बताओं कुछ लोगों को तो पता भी नहीं होगा कि सेलेना ने क्या लिखा है अरे भाई बस सेलेना ने लिखा है तो लाइक कर दो यार कर दो दोस्तों मैं बताओं ऐसी प्रजाती को हम सिंगल लॉंडे कहते हैं सिंपल सी बात है नमबर 7 ऐसा नहीं है कि सिर्फ टिक्टॉकर्स ही अपनी कम्यूनिटी को सपोर्ट करते हैं अरे भाई फॉरें यूटूबर्स भी अपनी कम्यूनिटी के यूटूबर्स को सपोर्ट करते हैं बड़ बड़ उनका तरीका थोड़ा सा आउट अफ दा लॉजिक है अब मिस्टर बीस्ट को ही देख लीजे उन्होंने अपने शॉट्स वाली चैनल पे एक वीडियो डाली भाई वीडियो डाल दी सिर्फ इसलिए कि प्यूटी पाई उसे लाइक करें अरे क्या गजब का कॉमेंट लिखा है यार वाह मान गए गुरू मान गए अरे ठोको ताली यार इस ट्रिक के बाद तो प्यूटी पाई ने कॉमेंट किया और उस कॉमेंट ने बटोरे 1.2 मिलियन लाइक्स दोस्तों एक बात बताओ अगर आप नए यूट्यूबर हो और लोगों का अटेंशन गेन करना चाते हो तो क्या करोगे अरे छोड़ो यार मैं बताता हूँ ये तरीकर ट्राइ कर सकते हो आप किसी भी पॉपुलर वीडियो पे जाके कुछ मीनिंगलेस कॉमेंट कर दो फिर देखिए लोग कैसे आपके कॉमेंट को सीरियस्ली ले लेते हैं यही फॉर्मले को यूज करके टाइम वोक्स नाम की यूट्यूबर ने अपने कॉमेंट पे 9,45,000 लाइक्स गेन कर लिए वाँ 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 क्या दिमाग लगा है ना अपने जुक्कू यानि की माँग जगवर्ग ने 132 मिलियन डॉलर की चैट की दुकान लगाई है पर लोग बात करने जाते हैं यूट्यूब के कॉमेंट सेक्शन में लिल डिकी ने एक म्यूजिक वीडियो बनाया अर्थ और नेशनल जिग्राफिक ने खुद तारीफ भी की पर कहां भाई कॉमेंट सेक्शन में और कहां और इस कॉमेंट ने 8,51,000 लाइक भी बटोर लिए दोस्तों जब क्रियेटर्स के चैनल मिलियंस ओफ सब्सक्राइबर्स हिट कर जाते हैं और कॉंटेंट नहीं मिलता है तो वो खुद के ही पुराने किसी वीडियो पे रियाक्शन दे देते हैं और जैसे कि ये मिस्टर बीस ने किया अब इन्होंने क्या किया कि अपने सालों पुराने वीडियो पे अपना रियाक्शन देते हुए कहा कि ये देखो ये मेरी पुरानी वीडियो है बस और फिर उसके बाद नीचे एक कॉमेंट कर दिया और हो गया कमाल देखो आठ लाग छे हजार लाइक्स की बरसात हो गई वाय यार वाय ये बंदा कितना क्रियेटिव है यार हैट्स ओफ है इसे अब नमबर 11 पर है ये 80's का सौंग जिससे यूटूब पे अब तक एक बिलियन व्यूज मिल चुके हैं अब इस पे कॉमेंट किया है गिरे हुए इंसान ने अरे गिरे हुए इंसान का मेरा मतलब है दा फॉलन ने जिसने लिखा है पता नहीं क्यों इस कॉमेंट को देखकर मुझे लग रहा है कि ये आदमी धमकी दे रहा है तू यहाँ पहली बार नहीं आया है और तुझे भी पता है पता नहीं लोगों को इस कॉमेंट में क्या दिखा जो भी हो लोगों ने इस पर 7,44,000 लाइक्स की बारिश कर दी और यह हो गया Most Liked कॉमेंट्स में से एक नमबर 12 दोस्तों अब नमबर 12 पर वो कॉमेंट है जिसे पढ़के आपको वो दिन याद आ जाएंगे जब हम टूजी से पीटी उशा वाली उम्मीद लगाते थे येस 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 सॉंग है Eminem Rap God और इस पर सुनहरी रात ने अरे मेरा मतलब है कि Golden Night Time ने कॉमेंट किया हुआ है अब देखी क्या कॉमेंट किया है Eminem raps faster than my internet connection ये कॉमेंट पढ़के लोगों को यूनियर याद आ गया और इस पर 7,88,000 लाइक्स बरसा दिये खेर अब चलते हैं number 13 पर अब number 13 पर है Eminem की बुआ का लड़का येस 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 बुआ का लड़का जिसने Michael Jackson का सॉंग बैट सिर्फ 20 सेकंड में पूरा का दिया अगर ये इंसान इंडिया में होता ना तो इसे आराम से सेंटर फ्रेश की एड में लीड रोल मिल जाता वेल इस वीडियो के पिंड कॉमें पें टैरे स्टार ने लिखा है कि और इस कॉमेंट पर पड़े हैं 7,18,000 लाइक्स दोस्तों number 14 पर है Spanish वीडियो जिसका टाइटल है यह पूरा वीडियो स्पैनिश में है या तो आपको स्पैनिश सीखनी पड़ेगी या फिर यह वीडियो आप ऐसी देख लो या है वैसे इस वीडियो के पिंड कॉमेंट ने बटो रहे हैं 6,87,000 लाइक्स लिस्ट में अगला यानि की number 15 है बैला पोच का बिल्ड अप बिच वीडियो जुस पे खुद बैला ने कॉमेंट किया है और इसी चक्कर में कुछ गण चक्करों ने इसे 6,83,000 लाइक्स देकर इस लिस्ट में शामल करवा दिया अगला most liked comment है कर्डी बी के वैप वीडियो पे वैसे ये वीडियो इतना popular हो चुगा है कि हर किसी ने सुनाई होगा अगर नहीं सुनाएं तो आप अपनी मम्मी के साथ में बैट के सुन सकते हैं सुन लेना यार बस आपकी मॉम को इंग्लिश नहीं आनी चाहिए इस वीडियो पे comment किया है इस डिलो नाम के यूट्यूबर ने जिसे मिले है चै लाख अठावन अजर लाइक्स और उसने कहा है कि I am happy that my parents don't know English येस इसलिए तो मैंने कहा मॉम के साथ बैट के देख सकते हो लेकिन इंग्लिश नहीं आनी चाहिए दोस्तों ये comment अब आपको शायद नहीं मिलेगा क्योंकि यूट्यूब रिवाइन 2018 का वीडियो बहुत अच्छे से पिट चुगा था और फिर एरिक चैंपले नाम के दवंग ने रेड बुल पी के comment लिगा जिसके बाद इस comment पे 6,34,000 लाइक की बारिश हो गई पर ये comment बाद में खुद यूट्यूब ने हटा दिया एक कहावद है न कि पानी में रहकर भाई मगर मचको उंगली नहीं करनी चाहिए बस उसका अंजाम ये रहा नम्बो 18 नम्बो 18 पे है शिंशन जैसे मुह वाला American DJ Marshmallow PewDiePie और T-Series का पंगा तो पता ही होगा अरे दोनों में लगी पड़ी है यार होड कौन कितना पॉपुलर है PewDiePie literally इतना डर गया था कि उसने एक rap song बना दिया और ये बंदा बोल गया था कि इंडिया में जाता दर लोगों को US वाली English आती नहीं है इतनी मेहनत करने के बाद उसे इतना तो समझ में आई गया होगा कि भाईया इंडिया में घरों में बच्चे अपने सगे बाप की नहीं सुनते तो भाई तुम्हारा गाना क्या सुनेंगे खेर PewDiePie ने इस song पे पिंड कॉमेंट किया और जिसको मिले दो साल पहले इस भाई साब ने एक वीडियो बनाई थी और आपको एक बात बताऊं और इन भाई साब ने इतनी सुपब वीडियो बनाई कि खुद यूट्यूब ने इसे अवार्ट के तोर पर कॉपिराइट क्लेम कर दिया और जब ये गुड न्यूज इसने कॉमेंट में दी तो लोगों ने धड़ा धड़ धड़ा धड़ 6,29,000 लाइक्स बरसा दिये वाँ भाई वाँ तो गाईस ये थी हमारी आज की वीडियो इसमें से कौन सा कॉमेंट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आए हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रू बताईए और इसके अलावा भी आपके पास अगर कोई कॉमेंट हो योट्यूब का जो सबसे ज़्यादा फणी हो आपके हिसाब से तो उसे कॉमेंट सेक्चिन में कॉमेंट करके जरूब बदाईए और हाँ वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर बहुचे